मित्रों ओम सी गई साय निमाम आईए जानते हैं सनीवार यानि की 21 मई 22 का संपून और विस्तित पंचांग जानते हैं हमार जो भारती जोती इस पंचांग होता है वो होता है सुर्योदे, सुर्यास, चंद्रोदे और चंद्रयास्त पर आधारित पंचांग एक संस्क्रित का सब्दी है जिसका साब्दी कर्थ होता है पंचंगों से निर्मित और वो पंचंग के पंचंग होता है तिथी, वार, योग, नचत्र और करन इन्हीं पंचों चियों से मिलकर हमारे पंचांग का निर्मान होता है किसी भी सुपकारी को करने के लिए हमें जवत परती है सही मुहुर्थ, सही समय और सही नेचतर की और इन ही से भी जियों की संपूर्ण और सठीक जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम देने वाल है जो कि सनीवार 21 माई 2022 के लिए है वीडियो में हमारे साथ अंत्तक्मन रहे रहे ताकि आपको संपूर्ण पंचांग की जानकारी हो पाए पंचांग का वीडियो पसंद आए जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें कमिंट बाक्स में जैसी किने जोर लिखें वितरों आज का संपून पंचांग आपको बता नारम करूँ उससे पहले आए हम सभी मिलकर एक बार सुपकामना देए उन लोगो जिनका जंदिन है आपको जंदिन की हार्दिक सुपकामना है भगवान सिब और महापारवती की तरह आप दोनों की जोड़ी हमें साइओं ही बनी रहे साथ साथ जोकव विवक्तिस पंचांग को देख रहे हैं यानि कि आप आपके लिए मैं आज के निकी मंगल में होने की कामना भगवान गरे से करता हूं तो इनी सब्दों के साथ आई ही चली आनते हैं सनीवार यानि की 21 मई 2022 का संपुन और विष्टित पंचांग जानते हैं आज है विक्रम संबद 1989 सक संबद 1944 कली संबद 524 माह जेष्ट माह पक्ष कृष्ण पक्ष हरितू कृष्मिरितू तिति रहेगी आज सश्ठी तिति आज राती के 7 बच कर 22 मेर तक रहने वाल है त्तर प्रण फिर सप्तमी तिति आरंभ हो जाएगी त्तर प्रण फिर भदरा करण आरंभ होगा योग आज का सुकले रहेगा दिन के बारा बच कर बावन मेर तक तदुप्राण फिर ब्रह्म योग आरंभ हो जाएगा दिशासुल पूरुदिशा में है पूरुदिशा में किसी भी खास प्रियोजन से आतर ना कर यहाँ पर आपको नुक्सान हो सकता है सुब खाद्यास का अधर खरने वाले अधर का छोड़ टुकरा विखा कर यहातार रहम करेंगे किसी नई कारी को करेंगे उसमें आपको सफल्धात लगेगी चंद्रासी मकर रहने वाले मकर रासीम चंद्रमा विराजित रहेंगे वरत्योहार में सा कुछ नहीं है लेकिन सर्वार्च से धियोग आज रहने वाला है आघो रातरी तक याने की पूरी दिन और रातरी में भी सुरी रासी की बात के सुरी वेस्वासी में केती का नचतर में और स्वर्मा जेष्ट चल रहा है भी सुर्योदे और चंदोदे पेंगनेजर डालें तो सुर्योदे होगा सुभा के 5 बच कर 27 मेट पर सुर्यास साम के 7 बच कर 8 मेट पर होने वाला है चंदोदे होगा रातरी के 12 बच कर 38 मेट पर और चंद्रियास सुभा के 10 बच कर 24 मेट पर होने वाला है ये तो थी सुर्योदे और चंदोदे की बात आईए बेकनेजर डाले आज के सूब जोगरिया की स्थिती पर आज का सूब समय रहने वाला है सुबह के साथ बचकर दस मेर्च लेकर आठ बचकर बाउन मेर्च तक चर समय आज का दिनके बारा बचकर 17 मेर्च लेकर दिनके दो बज़े तक रहने वाला है लाव समय आज का दिनके दो बज़े से लेकर तीन बचकर 43 मेर्च तक रहने वाला है और आज का अमरीच समय दिन के 3 बचकर 43 मेर्च लेकर सामके 5 बचकर 25 मेर तक रहने वाला है ये तो थी आज की सुप जोगरिया आईए बेखनेजर डालें आज के राहुकाल और गुलिक काल की स्थिती पर आज का राहुकाल रहने वाला है सुभा के बचकर 22 मेर्च लेकर 10 बचकर 35 मेर तक राहुकाल एक असुप समय होता है इसमें कोई भी नयाकारी करने से बिलकुल बचना चाहिए इसमें आपको औसफलतात लग सकती है गुलिक काल एक सुभ महूर्थ होता है ये रहने वाला है सुभा के 5 बचकर 27 मेर्च लेकर 7 बचकर 10 मेर तक इस समय में कोई भी नयाकारी आरम करेंगे तो इसमें आपको सफलतात लगेगी अभी जीत मूर्थ भी एक सुभ महूर्थ होता है ये रहने वाला दिन के और आज का गौधली मूर्थ रहने वाला है सामके 6 बचकर 56 मेर्च लेकर 7 बचकर 20 मेर तक तो में तो यहां पर मैंने आपको आज का संपूर्ण और विस्तित पंचांग बता है इसी तरह की अन्य क्यान वर्धक वीडियो के लिए जुरे रहने धर्मसिक्षा के साथ और देखते लिए धर्मसिक्षा जै माता दी